हेलो दोस्तों, मैं गणपत आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाममंत्र में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी पाँच छः दिन से कोई भी करंट अफेयर की वीडियो अपलोड नहीं हुई, क्योंकि हमारी भाभी जी का आकस्मिक कुएं में गिरने के कारण निधन हो गया था। इससे पूरा परिवार दुखित था। दोस्तों, मैं भगवान से एक बार फिर से प्रार्थना करूंगा कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एक बार फिर से एक नए अवतार में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं करंट अफेयर की वीडियो। तो दोस्तों, इसमें आपको बेस्ट कंटेंट और बेस्ट मटेरियल मिलेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा पसंद आए तो शेयर अवश्य करें। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल पे आए बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, देर ना करते हुए देखते हैं हम आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में कौन सा राज्य फसलों की खेती को विनियमित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में तेलंगाना राज्य फसलों की खेती को विनियमित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। फसलों की खेती को क्या कर दिया है? विनियमित कर दिया गया, अर्थात कौन सी फसल कहाँ बोई जाएगी और किस मौसम में बोई जाएगी, एक ऐसा करने वाला पहला राज्य बना है तेलंगाना। तो दोस्तों, इसके बारे में हम इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में हम जानते हैं, देखते हैं। तेलंगाना सरकार के अनुसार राज्य सरकार द्वारा जल्द ही इस संबंध में घोषणा की जाएगी कि राज्य के किस क्षेत्र में कौन सी फसल उगाई जाएगी, क्योंकि इससे किसानों की उपज की मांग सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी। राज्य सरकार में फसलों की मांग के आधार पर किसानों को यह सुझाव देगी कि किन क्षेत्रों में कौन सी फसल अथवा सब्जियां उगाई जाएं। ठीक है दोस्तों, इससे क्या होगा कि राज्य सरकार फसलों की मांग के आधार पर किसानों को यह सुझाव देगी कि किन क्षेत्रों में कौन सी सब्जियां उगाई जाए और कौन सी फसल उगाई जाए। अब हम बात करते हैं तेलंगाना के बारे में, तो जान लेते हैं हम तेलंगाना के बारे में। तो तेलंगाना के जो गवर्नर है वो कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन। और यहाँ जो चीफ मिनिस्टर है वो है के चंद्रशेखर राव। कैपिटल है हैदराबाद। और आपको बता दें कि जो हैदराबाद है दोस्तों, हैदराबाद दक्कन पठार पर मूसी नदी के किनारे स्थित है। कहाँ? दक्कन पठार पर मूसी नदी के किनारे स्थित है। और हैदराबाद को निजाम का शहर तथा मोतियों का शहर भी कहा जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है मोतियों का शहर किसे कहा जाता है? तो किसे? हैदराबाद को। वो हैदराबाद कहाँ स्थित है? मूसी नदी के किनारे स्थित है। और भी जानकारी देखते हैं इसके बारे में हम।
तो और भी जानकारी देखने देखते हैं हम। यहाँ पर चार मीनार, हुसैन सागर झील और सालार जंग संग्रहालय भी कहाँ है? आपके हैदराबाद में है, अर्थात तेलंगाना में है। और यहाँ पर जो नेशनल पार्क के बारे में देखते हैं तो मृगयानी नेशनल पार्क और महावीर महावीर हरीना वनस्थली नेशनल पार्क और केसु ब्रह्मांड रेड्डी नेशनल पार्क भी कहाँ है? तेलंगाना में है। अब इस क्वेश्चन से हमें इतनी सारी जानकारी मिली। अब हम देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। तो हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में आपको दिख रहा है कि बी विद्यावती को, किसे? बी विद्यावती को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब जब बी विद्यावती को नियुक्त किया गया है तो हम देख लेते हैं, तस्वीर में दिखाई दे रही हैं, ये है कौन? वी विद्यावती। कौन है ये? बी विद्यावती, जिन्हें हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संस्थापक के, सॉरी, महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो देख लेते हैं इसकी जो क्या होती है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसकी होती है फुल फॉर्म, इसे शॉर्ट में कहते हैं एएसआई। क्या कहते हैं शॉर्ट में? एएसआई। इसके जो संस्थापक हैं वो है अलेक्जेंडर कनिंघम और इसकी जो स्थापना है वो हुई थी अठारह सौ इकसठ में। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। और भी जानकारी देखते हैं हम इसके बारे में। एफसीआई, तो एफसीआई की जो फुल फॉर्म क्या होती है? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, अर्थात भारतीय वन सर्वेक्षण। क्या होती है? भारतीय वन सर्वेक्षण, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। इसका जो हेडक्वार्टर वो कहाँ है? देहरादून में। इस क्वेश्चन से हमें बहुत बहुत सारी जानकारी मिली। इसी प्रकार की जानकारी हम आपको देते रहेंगे और दोस्तों हम इसी प्रकार से बदलाव दिन प्रतिदिन लाएंगे ताकि हम जो बेस्ट कंटेंट इसलिए बताते हैं कि आपका करंट अफेयर के साथ जीके वाला पोर्शन भी मजबूत हो सके। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीवीएस समूह और सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन ने किस संस्था के साथ मिलकर द सुंदरम वेंटांगो नामक श्वसन यंत्र विकसित किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में टीवीएस समूह और सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन ने आईआईटी मद्रास संस्था के साथ मिलकर द सुंदरम वेंटांगो नामक श्वसन यंत्र विकसित किया है। जब आईआईटी मद्रास के साथ मिलकर विकसित किया है तो हम जानते हैं द सुंदरम वेंटांगो नामक जो श्वसन श्वसन यंत्र विकसित किया है वो क्या है। तो तस्वीर में हमें दिखाई दे रहा है ये क्या है हमारा सुंदरम वेंटांगो एक श्वसन यंत्र है, ठीक। ये किसने विकसित किया है? आईआईटी मद्रास के साथ मिलकर किया गया है विकसित। अब हम इसके बारे में जानते हैं।
यह क्या है? तो यह एक कम लागत वाला, एक कम लागत वाला एक automatic respiratory assist device, assist device है या स्वचालित श्वसन सहायता उपकरण, स्वचालित अर्थात ऑटोमेटिकली चलता है। इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिली और तस्वीर में हम इसे देख ही चुके हैं सुंदरम वेटांगू को, ठीक है, श्वसन यंत्र है। अगला प्रश्न देखते हैं हम, सॉरी इसी के बारे में थोड़ी जानकारी और देखते हैं हम, इसी के बारे में जानकारी देखते हैं। तो आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर थलप्पल प्रदीप को निक्केई एशिया पुरस्कार के 2020 के लिए चुना गया है। आईआईटी, देखो अभी आईआईटी मद्रास की बात की थी, तो आईआईटी मद्रास के जो प्रोफेसर हैं कौन है? थलप्पल प्रदीप, इन्हें को निक्केई एशिया पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। First time India IIT Madras is to host hyperloop pod competition in July 2020 अर्थात 2020। आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर, आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर सौरभ लोढ़ा को वर्ष 2020 के young career award in nano science and technology से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है अवार्ड के बारे में। तो आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर किसे? थलप्पन प्रदीप को चुना गया है। किस पुरस्कार के लिए? निक्केई एशिया पुरस्कार के लिए। और आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर सौरभ लोढ़ा को यंग के 2020 के यंग करियर अवार्ड के लिए सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं हम। तो दोस्तों हमारा अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय बॉक्सर को राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी अर्थात नाडा के अनु अनुशासनात्मक पैनल में शामिल किया गया है? किस भारतीय बॉक्सर को? तो दोस्तों हमें पीले कलर में दिखाई दे रहा है अभी हाल ही में अखिलेश कुमार को, अखिलेश कुमार को जो कि भारतीय बॉक्सर हैं, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी अर्थात नाडा के अनुशासनात्मक पैनल में शामिल किया गया है। तस्वीर में हमें दिखाई दे रहे हैं ये है, ये कौन हैंगे? ये है अखिल कुमार, अखिल कुमार। इसके बारे में, इनके बारे में और जानते हैं। तो ये पूर्व राष्ट्रमंडल स्वर्ण पदक विजेता भारतीय मुक्केबाज अखिल कुमार हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारे भारतीय बॉक्सर हैं अखिल कुमार और इन्हें पूर्व राष्ट्रमंडल स्वर्ण पदक विजेता हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके इंपोर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो बता दें राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के बारे में, तो इसकी जो इंग्लिश में जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। क्या होती है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसे शॉर्ट में क्या कहते हैं? नाडा। और नाडा की फुल फॉर्म कई बार पूछी गई एग्जाम में। तो दोस्तों जानते हैं भारत में अपने सभी रूपों में खेल में डोपिंग नियंत्रण कार्यक्रम को बढ़ावा देने और समन्वय के निगरानी करने के लिए उत्तरदायी राष्ट्रीय संगठन है। ठीक, इसका नाडा का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। नाडा के महानिदेशक है नवीन अग्रवाल और नाडा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सुनील शेट्टी। अगली जानकारी देखते हैं हम।
और वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, देखो एक होता है नाडा और एक होता है वाडा। वाडा की फुल फॉर्म क्या होती है? World anti doping agency, world anti doping agency. इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? मॉन्ट्रियल कनाडा में है। ठीक, अब हम भारतीय बॉक्स, कुछ भारतीय बॉक्सर के बारे में जानते हैं। हमें पता होना चाहिए कि हमारी भारतीय बॉक्सर कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों मैरी कॉम, जिनका तो नाम आपने सुना ही होगा, हम सब लोगों के लिए और एक अगली पीढ़ी के लिए भी एक वो क्या है बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा। कहते हैं कि she is the only women to become world boxing champion for a record six time. दोस्तों सिक्स टाइम चैंपियन है मैरी कॉम बॉक्सिंग में, और इन्होंने स्वर्ण, स्वर्ण पदकों की क्या लगा दिए, ढेर लगा दिए हैं। और देखते हैं पिंकी रानी, मंजू रानी, जितेंद्र कुमार, अखिल कुमार और शिवा थापा, ये भी क्या है हमारे भारतीय बॉक्सर हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, अमित पंघाल भी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है? तो दोस्तों अभी हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जो जारी हुआ है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, इसमें भारत का चौहत्तरवां स्थान है, अर्थात सेवेंटी फोरवां स्थान है। अब एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स के बारे में हम जानते हैं तो बता दें आपको कि इस सूचकांक को देशों की ऊर्जा प्रणालियों के मौजूदा प्रदर्शन, पर्यावरणीय स्थिरता, ऊर्जा सुरक्षा और टिकाऊ, सुरक्षित, सस्ती और समावेशी ऊर्जा प्रणालियों में परिवर्तन के लिए तत्परता जैसे सं, क्या लगा संकेतकों के आधार पर तैयार किया गया है। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स अर्थात ईटीआई में स्वीडन ने टॉप किया है। टॉप किसने किया है? स्वीडन ने। और हमारा भारत का जो स्थान है वो क्या है? सेवेंटी फोर, चौहत्तरवें नंबर का स्थान है हमारे भारत का, और टॉप पे रहा है स्वीडन। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अर्थात डब्ल्यू ई एफ, विश्व आर्थिक मंच ने इसे क्या किया है, जारी किया है विश्व आर्थिक मंच ने, अर्थात वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। अब संस्थापक और अध्यक्ष कौन है इसके, डब्ल्यू ई एफ के? तो इसके जो संस्थापक और अध्यक्ष हैं क्लाउस श्वाब। डब्ल्यू ई एफ का जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इस क्वेश्चन से हमें बहुत सारी जानकारी मिली। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत को कितने राशि का ऋण स्वीकृत किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत को यूएसडी वन मिलियन राशि का ऋण स्वीकृत करने का निर्णय लिया है। दोस्तों जानते हैं हम न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक ये क्या है? इसकी एनडीबी की फुल फॉर्म है और ये ब्रिक्स बैंक भी इसे कहा जाता है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वो है शंघाई चाइना में है। और प्रेसिडेंट इसके कौन है? इसके के वी कमात है। और इसका जो फाउंडेड, जब इसे 2014 में फाउंडेड किया गया था। दोस्तों ब्रिक्स देश में कौन कौन से देश आते हैं आपको बता दें, बी से ब्राजील और आर से रूस और आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से दक्षिण अफ्रीका। तो ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका हमारे ब्रिक्स ब्रिक्स देशों में आते हैं। दोस्तों एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट बैंक AIIB की ये फुल फॉर्म होती है। AIB की फुल फॉर्म, AIIB की फुल फॉर्म क्या होती है? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर और Asian infrastructure investment bank. Headquarter है बीजिंग चाइना में और फॉर्मेशन अर्थात इसे 2016 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। एशियाई विकास बैंक एडीबी के बारे में जानते हैं हम, तो इसका जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है? Asian development bank. Headquarter Manila Philippines में है। अध्यक्ष कौन है? मात्सुको आसाकावा और स्थापना 1966 में हुई थी। दोस्तों इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिली। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं को नौकरी के अवसर प्राप्त करने में मदद के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? दोस्तों तो अभी हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने, अभी हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने बेरोजगार युवाओं को नौकरी के अवसर प्राप्त करने में मदद के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है। अब होप होप की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या हो, होप की जो फुल फॉर्म है वो क्या है? तो वो है हेल्पिंग आउट पीपल एवरीवेयर। क्या है? Helping out people everywhere. Uttarakhand की राजधानी देहरादून, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, उत्तराखंड के राज्यपाल बेबी रानी मौर्य। ठीक, और जिम को देखो काफ़ी सारे नेशनल पार्क भी यहाँ फेमस है, लेकिन जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क यहाँ का सबसे फेमस नेशनल पार्क है। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? कई बार पूछा गया तो कहाँ है? उत्तराखंड में। और एक एक और फेमस है यहाँ का गंगोत्री नेशनल पार्क बहुत फेमस है। ठीक, नंदा देवी नेशनल पार्क फेमस है, valley of flowers national park तो हमें याद रखना है, और Rajaji national park, Govind Pashu Vihar national park, सभी नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ जैसे Jim national Corbett park, Gangotri national park और नंदा देवी नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का कि हाल ही में किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में इटली ने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है। अब इसके बारे में जानते हैं हम।
तो यह ब्रेसलेट उपयोगकर्ताओं को सोशल डिस्टेंसिंग नियमों का पालन करने में मदद करेगा। कैसे करेगा? तो बताते हैं कि इस ब्रेसलेट को कोरोना वायरस लॉकडाउन में सुरक्षा के उपायों के रूप में विकसित किया गया है। यह ब्रेसलेट केवल एक रेडियो सिग्नल का उपयोग करता है, जिससे दूसरे ब्रेसलेट ने नज़दीक आने का पता चल जाता है। ठीक है, यह ब्रेसलेट क्या करता है? एक केवल रेडियो सिग्नल उपयोग करता है, जिससे क्या है, दूसरे ब्रेसलेट को के नज़दीक आने का पता चल जाता है। ठीक है, ये हम देख सकते हैं अपनी आपकी तस्वीर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएपीएफ की कैंटीन में कब से केवल स्वदेशी उत्पाद बेचे जाएंगे? तो दोस्तों एक जून से सीएपीएफ की कैंटीन में केवल स्वदेशी उत्पाद बेचे जाएंगे। तो ये घोषणा किसने की है? अभी हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने। तो केंद्र सीएपीएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? वो होती है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फॉर्म। क्या होती है? सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फॉर्म, अर्थात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में US Centre for Disease Control and Prevention द्वारा भारत को कितने कितने राशि की सहायता दी गई? तो अभी हाल ही में कितने डॉलर, तीन दशमलव छत्तीस मिलियन डॉलर की सहायता दी गई है। ठीक है, तो आपको बता दें US Centre for Disease Control and Prevention ने सहायता दी है। अब हम देखते हैं आज के लिए आपका क्वेश्चन। तो दोस्तों आपका ये क्वेश्चन जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों हमें ये वीडियो में कमेंट के नीचे ज़रूर बताएं कमेंट करके कि आज की ये कंटेंट जो हम काफ़ी दिनों के बाद हम वीडियो लेकर आए हैं तो आपको ये कैसा लगा। दोस्तों हमारा जो आज का क्वेश्चन फॉर you आपके लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में सीबीएसई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका जो आपको आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अगर ज़्यादा पसंद आए तो शेयर कीजिए। धन्यवाद।
Hello friends, welcome to ExamMantra. दोस्तों, अगर आप एसएससी, बैंक, रेलवे, पुलिस, लेखपाल आदि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बगल में आए बेल आइकन को ज़रूर।